फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं jaiprakash power ventures limited की, यानी jp power की। स्टॉक में बहुत ही शानदार आज तेजी देखने को मिली है। स्टॉक करीब 6.45% अप पर आज क्लोजिंग दी है। तो ये जो तेजी बनी है इसके पीछे है बहुत बड़ी खुशखबरी। पावर सेक्टर के लिए बहुत ही शानदार खबर निकल कर आई है, जिसको हम डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस खबर के बाद में पावर सेक्टर में और भयंकर तेजी आ सकती है। और फ्रेंड्स, ये छोटा सा एक जो penny stock है ये आने वाले समय में एक बम्पर मल्टीबैगर बन सकता है। तो फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा संभावना इस स्टॉक के अंदर बनी हुई है। जिस तरह से कंपनी का प्रदर्शन जारी है, यह स्टॉक आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त अच्छा रिटर्न दे सकता है। तो इसके पीछे बहुत सारी वजह है। आज इसमें भयंकर वॉल्यूम भी हुआ है। इतने बड़े वॉल्यूम के पीछे वजह क्या वो भी जानेंगे, और क्या इस समय हमें jp power में निवेश करना चाहिए। वैसे तो मैंने आपको लगातार ये सजेस्ट किया है कि इसमें आपको निवेश करना चाहिए, क्योंकि jaiprakash power ventures JP group की एक पुरानी कंपनी है और जेपी ग्रुप एक समय पूरी तरह से डूब चुका था। ये कहे कि फ़िलहाल ये अभी डूबी हुई कंपनी है, लेकिन जेपी ग्रुप ने अपनी जो कंपनी है jp power, उसको फिर से खड़ा करने की पूरी तरह से कमर कस ली है और सरकार का भी सहयोग मिल रहा है। तो ये स्टॉक आने वाले समय में बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है। इसीलिए कहता हूँ कि इसमें निवेश के बारे में सोचें। तो सारी संभावनाओं को इस वीडियो के माध्यम से तलाशेंगे और जानेंगे क्या इस समय हमें jp power में निवेश करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त SB Dave और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आज के कारोबार को डिस्कस कर लेते हैं। स्टॉक ओपन हुआ 4.75 पर, हाई बनाई 5.10 की, लो है 4.70 का और अंत में 4.95 पर करीब 6.45% अप पर इसने क्लोजिंग दी है। काफ़ी अच्छी क्लोजिंग हमें देखने को मिली है। यहाँ पे तेजी का माहौल बना हुआ है। और बीएसई की अगर हम बात करें तो 5,72,41,000 का वॉल्यूम हुआ, जबरदस्त वॉल्यूम। और सामने अगर हम बात करें इसके डिलीवरी बेस्ड काम की तो करीब 2,29,16,000 का वॉल्यूम हुआ और ये डिलीवरी बेस्ड जो काम हुआ वो 40% 03% डिलीवरी बेस्ड काम हुआ। तो बहुत ही भारी क्वांटिटी में माल उठाया गया है बीएसई के अंदर। अगर हम बात करें अब एनएसई की तो 11,61,34,000 का वॉल्यूम हुआ। सामने 4,88,95,000 की डिलीवरी उठाएगी और डिलीवरी का परसेंटेज 42.10%। तो दोनों एक्सचेंज में बहुत ही भारी क्वांटिटी में माल उठाया गया है, यानी जो डिलीवरी बेस है वो काम भी बहुत शानदार है, यानी 40% से ऊपर है और पूरे बाजार में नंबर 2 पे था आज वॉल्यूम के मामले में। तो भारी वॉल्यूम हुआ है और ये वॉल्यूम इशारा है कि स्टॉक अब यहाँ से तेजी से दौड़ सकता है, क्योंकि बड़े फंड हाउस की बड़ी खरीदारी हो रही है। और इसके पीछे वजह है जो बड़ा बयान आया है हमारे पावर मिनिस्टर RK Singh की तरफ से क्या है उसको भी आगे हम डिस्कस करेंगे। लेकिन 2.40 इसका 52 वीक का लो है, 6.85 52 वीक का है ये। फिलहाल स्टॉक 4.95 पर आ चुका है। तो यहाँ से लग रहा है कि इस बार ये 50 रुपये की नई हाई बना सकता है और तेज़ी से ये बढ़ सकता है, क्योंकि पावर सेक्टर में आगे भयंकर तेज़ी की संभावना बनी हुई है। क्योंकि हमारे जो पावर मिनिस्टर है RK Singh, उन्होंने जो बयान दिया है राज्यसभा के अंदर, उनका कहना है कि जो हमारी कोल बेस्ड जो थर्मल पावर प्रोजेक्ट की जो जनरेशन कैपेसिटी है वो लगातार बढ़ रही है। तो उनका कहना है कि करीब 16.1% की बढ़त देखने को मिली है, जो 594.4 बिलियन यूनिट्स रही है अप्रैल से अक्टूबर के दरमियान इस साल, जो पिछले साल 511.9 बिलियन यूनिट थी। तो पिछली बार से करीब 16.1% की हमें बढ़त देखने को मिली है। तो आप देख लो कि जो कहा जा रहा था कि काफ़ी ज़्यादा कोल शॉर्टेज हो रही है, इस वजह से यहाँ पे सारे के सारे प्लांट ठप हो सकते हैं, उसकी जगह पे यहाँ पे पिछली बार से इस बार और ज़्यादा पावर जनरेशन में हमें बढ़त होती हुई दिखाई दे रही है। तो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव सिग्नल है और ये इसी ने पावर सेक्टर में आज तेज़ी का माहौल बना दिया है। और जो RK Singh की तरफ से कहा गया है कि 2019 के अंदर करीब 565.8 बिलियन यूनिट का ही जो है पावर जनरेशन हुआ था। तो 2019 से भी इस बार बढ़त देखने को मिली है, 2020 से भी है। तो पिछले 2 साल से ये सबसे शानदार आंकड़े निकल कर आए इस बार, तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन हो रहा है। और दूसरी तरफ जो मिनिस्टर RK Singh का कहना है कि यहाँ पे जो सेल है, सेल में भी काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो करीब 2019-20 के बीच में 3.97 kWh का सेल हुआ है, जबकि पिछली बार ये 3.84 kWh था 2018 से 19 के बीच में, जहां पे 3.4% की बढ़ोतरी हुई है, यानी काफ़ी अच्छा सेल हुआ है इस बार पावर का। और टोटल जो इलेक्ट्रिक सप्लाई रही है अप्रैल से अक्टूबर के दौरान वो रही है 8,17,816 MU। जो रिक्वायरमेंट थी उसकी 8,21,705 MU थी, तो उससे अच्छी प्रोडक्शन हुई है। तो ये इशारा है कि यहाँ पे अब पावर सेक्टर में शानदार माहौल बनने लगा है और बहुत जल्द यहाँ पे बड़ी तेज़ी बन सकती है, क्योंकि फिर से कोल प्लांट पूरी तरह से अपनी पूरी क्षमता के साथ में कारोबार करना शुरू कर चुके हैं और इनकी डिमांड भी बढ़ रही है और इसी का नतीजा है कि अब पावर सेक्टर में तेज़ी बन रही है। तो इसका आपको ये सीधी बात है कि आपको jp power में निवेश करना चाहिए। छोटा सा penny stock है, यह आपके निवेश को कई गुना बढ़ा सकता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे एंट्री पॉइंट बहुत अच्छा है क्योंकि स्टॉक ओवरबोट जोन में नहीं है, लेकिन रेड फ्लैग लगा हुआ है क्योंकि प्रमोटर की होल्डिंग काफ़ी कम है। लेकिन अगर हम इसके फाइनेंशियल ट्रेंड को देखें तो आंकड़े बहुत ही उत्साहवर्धक निकल कर आए। 2018 की बात करें तो कंपनी को करीब 5.23 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का रेवेन्यू मिला था। उस समय लॉस हुआ था कंपनी को 1.60 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का। 2019 की बात करें तो 4.06 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का इनको रेवेन्यू मिला और इनका लॉस घट के रह गया था 0.38 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का। लेकिन 2020 में फिर से लॉस बढ़ा, 3.40 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का रेवेन्यू मिला और लॉस बढ़कर हो गया 2.16 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का। लेकिन 2021 में पूरा का पूरा गणित चेंज हो गया, कंपनी आ गई प्रॉफिट में। 3.59 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का इनको रेवेन्यू मिला और इनका प्रॉफिट हुआ 0.27 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का। तो ये जो आंकड़ा है यही हमें बार बार प्रेरित कर रहा है इसमें निवेश करने के लिए, क्योंकि कंपनी 2018 से 2020 में पहली बार प्रॉफिट में आई है और इससे एक बात समझ में आ रही है कि कंपनी का कारोबार अच्छा है, तो इसमें निवेश आपको करना चाहिए। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटीमेंट भी स्टॉक के साथ में 90% बाय की कॉल है, 4% सेल की कॉल है, 6% होल्ड की कॉल है। तो 100 में से करीब 96% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं, तो बिल्कुल आपको निवेश करना चाहिए। एक बार इसके पिवट लेवल को चेक करेंगे तो यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप हो जाता है तो 4.60 पर फर्स्ट सपोर्ट मिलेगा। स्टॉक अगर और नीचे गिरेगा तो 4.55 तक जा सकता है और गिरावट होती है तो फिर 4.45 तक जा सकता है। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहा है वो है 4.75 का फर्स्ट टारगेट है, 4.85 का सेकेंड टारगेट है और 4.90 का थर्ड टारगेट है। तो तीनों टारगेट इसने हिट कर लिए, इसका मतलब ये बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा तेज़ी के साथ में आगे बढ़ रहा है। तो इस समय आपको इन्वेस्टमेंट इसमें करना चाहिए क्योंकि ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा मजबूत लग रहा है मुझे, और कंपनी ने जिस तरह से ठाना है कि इस कंपनी को फिर से नए सिरे से खड़ा करना है, गवर्नमेंट की भी सपोर्ट मिल रही है और जिस तरह से जो माहौल बना था बाजार में कि ओमिक्रॉन की वजह से बाजार में बड़ी गिरावट होगी, वो थम गई है। और उसके पीछे वजह है जो लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है ओमिक्रॉन के ऊपर कि ये एक कमज़ोर वेरिएंट है। जिस तरह से डेल्टा ने बहुत ज़्यादा लॉस किया था, काफ़ी लोग मर चुके थे उसकी वजह से, अब की बार ऐसी संभावना कम बन रही है क्योंकि अभी तक डेल्टा वेरिएंट से तो काफ़ी लोग मरे लेकिन ओमिक्रॉन से अभी तक कोई डेथ नहीं हुई है। तो जो पूरे वर्ल्ड के जितने बड़े जो जानकार है इसके, जो डॉक्टर्स लोग हैं, उनका कहना है कि ये जो वेरिएंट है ये बहुत तेज़ी से फैल तो रहा है, यानी ये कम्युनिटी स्प्रेड तो इसका बहुत तेज़ी से हो रहा है, लेकिन इसमें जो घातक शक्ति कम है, यानी ये लोगों को ज़्यादा इफेक्ट नहीं कर पा रहा है, यानी हॉस्पिटल में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। और इसी एक बात ने बहुत ज़्यादा मजबूत दे दी है बाज़ार को और ज़बरदस्त बाउंस बैक बाजार में देखने को मिला पिछले 2 दिन से, यानी करीब 2000 पॉइंट की रिकवरी देखने को मिल गई है और लोग मालामाल हो चुके हैं 2 दिन में। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि अब आपको भी निवेश कर लेना चाहिए क्योंकि आगे अब पॉजिटिव माहौल बनने लगा, एफआई की भी खरीदारी शुरू हो चुकी है। और आप देख लो जेपी ग्रुप आज बहुत मजबूती से आगे बढ़ा है, यानी jp power में आज पूरे बाजार में नंबर 2 पे अपनी जगह बना ली है। इसका मतलब बड़े फंड हाउस की बड़ी खरीदारी हो रही है, तो आप भी इन्वेस्टमेंट कर लें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंस एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.